हेलो, चलिए तो जानते हैं कि यह जो है यानि के मुबाइल फोन इसका एजाद कभ हो यानि इसके invention कभ हुई, इसके invention किसने की ऎपहले के वक्त में किस तरह दिखाए देता है और आज के वक्त में ये तो इस तरह दिखाए देता है चलिए जानते हैं मुकमल इसकी मालूमाद सन 1886 में गरहाम बेल ने इसकी एजाद की अठरा सो एक कैनवे में पुश बटन यानि के जो रिंग वाला टेलीफोन हुआ गजा था जिसको ऐसे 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 गुमाना होता था उसको एजाद किया गया फिर 1915 में इसकी मज़स से पहला कॉल किया गया जो के दो शहरों के बीश में हुआ इसके बाद 1963 में जो है जो हमारे पास पहले फोन हुआ कर था ऐसे रिंग वाला उसकी जगे फिर तरश यानि इस दबाने वाला जो है टेलीफोन बनाया गया इसके बाद 1973 में जो है पहला वायरलेस यानि जो बगैर केवल का मुबाइल फोन बनाया गया और 1983 में इसको अवाम के इस्तेमाल में लाया गया फिर 1901 केंवे में इन मुबाइल की सेकंड जनरेशन यानि के छोटी जसामत के जो मुबाइल है वो बनाये गए जिसे हम सेकंड जनरेशन ने 2G कहते हैं इसके बाद फिर 2007 में एपल कमपनी ने अपना टच स्क्रेन यानि ये मुबाइल फोन लाँच किया जिसके बाद में टच स्क्रेन मुबाइल लाँच होने के बाद 2010 में जो है हमारा 4G नेटवर्ग आया जिसकी वज़ासे इंटरनेट की जो है स्पीड बहुँ जादा 2010 में 4G के बाद 2019 में हमारे हाँ पर 5G इंटरनेट भी लाँच कर दिया गया और आज के वक्त में हम इस 5G इंटरनेट से इस तरीके के मुबाइल फोन्स को इस्तेमाल कर पाते हैं